सरसों पालक का साग जो कि सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा खाया जाता है और दोस्तों ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। आप इसको मक्के की रोटी के साथ खाएंगे तो आपको मज़ा ही आ जाएगा। तो सर्दियों में इसको आप बनाना चाहते हैं तो इसके लिए हम आपके लिए बहुत ही सरल रेसिपी लेकर आए हैं। इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पर आधा किलो सरसों ले लिया है और आधा किलो पालक ली है, आधा किलो हमने यहाँ पर बथुआ भी ले लिया है। तीनों चीज़ों को हमने बराबर मात्रा में ले लिया है। तो ये हमारी गड्डियाँ हैं जो कि हम मार्केट से लेकर के आए हैं और अभी हम इसको खोलेंगे और इसको साफ़ करेंगे। जो इसकी जड़ें हैं उसको हम निकाल लेंगे और जो भी इसमें ख़राब पत्तियाँ होंगी हम वो भी निकाल लेंगे। ये बथुआ है हमारा, तो ये भी हम मार्केट से ऐसे ही लेके आए हैं और इसको भी अभी हम साफ़ करेंगे। इसकी भी पत्तियाँ पत्तियाँ निकालेंगे, जो भी मोटी डंठल होगी उसको हम हटा देंगे। दोस्तों इसी तरह से आप भी साफ़ करिए और इसकी डंठल जो है मोटी उसको आप बिल्कुल हटा दीजिए। ये सब्जी सरसों का जो साग होता है इसको सर्दियों में ज़रूर खाना चाहिए, बच्चों को भी खिलाना चाहिए। इसको खाने और खिलाने से सर्दी नहीं लगती है क्योंकि ये साग गर्म होते हैं। और दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पर हमने सारी पत्तियाँ अच्छे से साफ़ कर ली हैं, पानी से धो लिया है। अब हम किसी बर्तन में रख के इसको बॉईल करेंगे। दस पंद्रह मिनट के लिए हम इसको गैस पे रख देंगे और इसको हम उबलने देंगे। इसको उबलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, दस मिनट में ही ये हमारे जो पत्ते होते हैं उबल जाते हैं। और उबालने के बाद हम इसको ठंडा करेंगे, इसको हम नीचे उतारेंगे। आप देख सकते हैं कि ये हमारा जो पत्ते हैं, सरसों का जो पत्ता था वो पूरा अच्छे से उबल चुका है। आप जब इसको उठाएंगे तो ये पता चलेगा, उठा उठाते ही ये टूट जाती है चट चट से। तो इसलिए आप पता लगा सकते हैं कि ये आपकी जो पत्तियां हैं उबल चुकी हैं। और इसको अब हम बड़े बर्तन में फैला देंगे, फैला के रखेंगे ताकि ये हमारे जो पत्तियां हैं ये जल्दी से ठंडी हो जाएं, क्योंकि हमको इसका पेस्ट बनाकर तैयार करना है। इसको हम पीसेंगे गरम-गरम, आप बिल्कुल भी मत पीसिएगा, नहीं तो आपकी मिक्सी का जार खुल जाएगा और आप जल भी सकते हैं और किचन भी आपका गंदा हो जाएगा। तो इसलिए इसको ठंडा ज़रूर कर लें, जल्दबाजी ना करें। तो ये देख सकते हैं हमने पूरा निकाल लिया है और जो भी पानी बचा है इसको अभी हम फेंकेंगे नहीं, क्योंकि हमको अभी पानी का भी इस्तेमाल करना रहेगा। तो हम पानी यही वाला डालेंगे। और इसका तड़का लगाने के लिए हमने यहाँ पर लहसुन ले लिया है। लहसुन आप ज़्यादा ले लीजिए क्योंकि लहसुन का इसमें बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। हमने जितने लहसुन लिए हैं उतना ही यहाँ पर हमने हरा मिर्च भी ले लिया है। हरी मिर्च आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। इसके अलावा हम यहाँ पर कोई लाल मिर्ची का इस्तेमाल नहीं करेंगे, हम सिर्फ और सिर्फ हरी मिर्ची से ही इस साग को बनाकर तैयार करेंगे। तो ये हमारा पूरा ठंडा हो चुका है और अब हम इसको मिक्सी में डाल के बढ़िया सा पेस्ट बना लेंगे। महीन महीन पीस लेंगे, बिल्कुल हम दरदरा नहीं पीसेंगे। अगर आपको मोटा पसंद है तो आप इसको थोड़ा सा मोटा भी रख सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर मोटा नहीं पीसेंगे, हमको बिल्कुल पतला चाहिए। तो हमने बिल्कुल पतला पतला पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है और इसको हम जो हमारे पास और बचा है उसको भी हम इसी में डालकर पीस लेंगे। तो ये दो बार में हमने पीसा है, पूरा हमारा तैयार हो चुका है। अब हम गैस को ऑन करेंगे, कढ़ाई रखेंगे। कढ़ाई में हम सरसों का तेल डालेंगे। आप चाहें तो मक्खन भी डाल सकते हैं यहाँ पर, लेकिन हम यहाँ पर सरसों का तेल डालेंगे। देसी घी भी आप डाल सकते हैं, जैसा भी आप पसंद हो आपको। तो चाहे सरसों का तेल चाहे देसी घी आप डाल लीजिए। और यहाँ पर हमने आधा चम्मच जीरा डाला है और एक चुटकी हींग डाल दी है और लहसुन और हरी मिर्च भी हमने कटी हुई डाल दी है। और अब हम इसको भून लेंगे। जब तक ये हमारा गोल्डन ब्राउन नहीं होगा तब तक हम इसको भूनते रहेंगे। और जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तब हम इसमें पेस्ट जो बनाए थे वो हम डाल देंगे। और पेस्ट डाल के हम इसको बहुत ही आराम से गैस का फ्लेम हम स्लो कर देंगे और इसको लगातार हम चलाते जाएंगे। इसको हम उस तरह से चलाएंगे जैसे कि कोई सब्जी घोट के बनाई जाती है, उसी तरह से हमें इसको चलाना है, क्योंकि इससे छींटे निकल रही हैं तो आप जल भी सकते हैं। तो इसलिए इसको जैसे फेंटा जाता है उस तरह से आप चलाइए। और ये सब्जी बहुत जल्दी बनकर भी तैयार होती है, पक जाती है बहुत जल्दी। अगर आपको बहुत ज़्यादा गाढ़ी गाढ़ी सब्जी खानी पसंद है तो आप इसमें चाहें तो पानी ना भी डालें, इसको ऐसे पका सकते हैं। लेकिन हमें यहाँ पर थोड़ा पानी भी ऐड करना रहेगा, तो इसलिए हमारा जो पानी बचा था वही पानी हम डालेंगे। और थोड़ा सा पानी हमने यहाँ पर और बढ़ाया था, आधा गिलास पानी हमने और लिया है। और ये सारा पानी हम इसमें डाल देंगे और डाल के लगातार फेंट फेंट के चलाते जाएंगे। अभी हम इसमें नमक नहीं डाले हैं, तो ये पत्तेदार सब्जी है तो इसमें नमक आप बहुत संभाल के डालिएगा, क्योंकि पत्तेदार सब्जियों में नमक थोड़ा कम ही लगता है, क्योंकि ये पत्तियां सारी नमकीन होती हैं, इसलिए नमक बहुत संभाल के डालना। तो यहाँ पर हमने नमक भी डाल दिया है और अब हम इसको लगातार फेंटते हुए चलाएंगे। चलाते चलाते हम लगभग पाँच से छः मिनट तक हम इसको ऐसे ही चलाते जाएंगे और उसके बाद हम इस पर ढक्कन लगाएंगे, क्योंकि ढक्कन लगाना बहुत ज़रूरी है। ये जो छींटें इसकी निकल रही हैं तो ये छींटें बाहर भी आ रही हैं, तो आपकी दीवार, किचन की जो दीवार होती है वो ख़राब ना हो, इसके लिए आप इस पर थोड़ी देर के लिए ढक्कन ज़रूर लगा दें। तो हमने यहाँ पर ढक्कन लगा दिया है। पाँच मिनट तक हम इसका ढक्कन लगा रहने देंगे और पाँच मिनट के बाद हम ढक्कन को फिर से हटाएंगे। तो आप लोग देख सकते हैं कि ये इसका कलर चेंज हो गया है। अभी ये बहुत ग्रीन ग्रीन आपको दिखाई दे रहा था और अब इसमें थोड़ा सा काला काला सा इसका कलर हो गया है। तो ये सब्ज़ी लगभग हमारी पकने वाली है, क्योंकि हमें अभी इसको थोड़ा सा और पकाना है, तो इसलिए हम गैस को बंद नहीं करेंगे। आप चाहो तो इस जगह पे भी बंद कर सकते हो, क्योंकि ये सब्ज़ी हमारी पूरी तरह से बनकर तैयार है।
और अब हम गैस को बंद कर दिए हैं, सब्जी को नीचे उतार लिए हैं और इसको अच्छे से हम चला देंगे। आपने देखा कितनी सरलता से ये सब्जी बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसको दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। हमने यहाँ पर कोई मसाले ऐड नहीं किए हैं। ये सरसों का साग है, इसमें ज़्यादा मसाले वगैरह अच्छे नहीं लगते हैं। आप इसको किसी दूसरे बर्तन में निकाल लीजिए और अगर आपके पास मक्खन है या देसी घी है तो आप ऊपर से डाल दीजिए। और आप चाहें तो इसको मक्के की रोटी, सरसों का साग ये बहुत फेमस है। वैसे हम लोग इसको बेसन की रोटी के साथ भी खाते हैं, मक्के की रोटी के साथ और गेहूं की रोटी के साथ भी खाते हैं, चावल के साथ भी ये साग बहुत अच्छा लगता है दोस्तों। Thank you.